Good morning everyone, myself Dr. Shivaji Sarkar. Today I am going to discuss about the topic on cycloalkane. So cycloalkane topic के अंदर आज मैं BAEYER STRAIN theory के ऊपर डिस्कस करने वाला हूं और उसके साथ ही साथ मैं आज डिस्कस करने वाला हूं कुछ पॉसिबल क्वेश्चंस के ऊपर जो क्वेश्चन को University लेवल में एंड board लेवल में पूछा जाते हैं। और जब इस क्वेश्चन को University लेवल में एंड board लेवल में पूछा जाएंगे तो आप उसके आंसर को क्या लिखोगे और कैसे लिखोगे। तो सभी के पॉइंट को ऊपर डिस्कस करने से पहले और सभी पॉइंट को हमें जानने से पहले मैं सब स्टूडेंट्स एंड व्यूअर को मेरा channel Dr sarkar's home tuition में सभी को welcome करता हूं। और उसके साथ ही साथ मैं सभी स्टूडेंट्स एंड व्यूअर को ये बोलना चाहता हूं, जो भी स्टूडेंट्स एंड जो भी व्यूअर ने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो प्लीज मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद मेरे चैनल के अंदर जितनी सारी वीडियोज है सभी वीडियोज को देखे और समझे। और उसके बाद भी उसके मन के अंदर कोई भी टाइप के डाउट एंड क्वेश्चन है सब्जेक्ट एंड टॉपिक रिगार्डिंग, तो उस कंडीशन में स्टूडेंट्स एंड व्यूअर मुझे क्वेश्चन पूछ सकता है मेरे चैनल कमेंट बॉक्स के अंदर, नहीं तो मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। तो अभी हम लोग देख लेते हैं और समझ लेते हैं BAEYER STRAIN theory क्या है, और उसके साथ ही साथ हम लोग जान भी लेते हैं जब ये BAEYER strain theory regarding question University level में एंड board लेवल में पूछा जाते हैं तो कैसे क्वेश्चन पूछा जाते हैं, और जब पूछा जाते हैं तो उसके आंसर को हमें कैसा लिखना है। तो सबसे पहले क्वेश्चन तो ये जनरेट हो रहा है जो BAEYER STRAIN theory क्या है, और उसके साथ ही साथ ये क्वेश्चन भी जनरेट हो रहा है जो हमें ये BAEYER STRAIN theory पढ़ना क्यों जरूरी है। सो, हम लोग ये देख लेंगे जो BAEYER STRAIN theory की एप्लीकेशन भी क्या है उसके साथ ही साथ। तो सबसे पहले क्वेश्चन ये जानना है जो BAEYER STRAIN theory की इंपॉर्टेंस भी क्या है। तो क्वेश्चन ये जनरेट हो रहा है जो हम लोग जब BAEYER STRAIN theory को पढ़ेंगे, जो BAEYER STRAIN theory से हम लोग ये जान सकते हैं जो कोई भी टाइप की हम लोग cycloalkane को ले ले और उस cycloalkane की रिएक्टिविटी क्या होंगे, उसका स्टेबिलिटी क्या होंगे, उसे हम लोग इजी टू आइडेंटिफाई कर सकते हैं with the help of BAEYER STRAIN theory. So according to the Baeyer, he propose that the optimum overlapping of atomic orbital is achieve the bond angle of 109.5 degree. And according to him, this bond angle he considered as an ideal bond angle for all the alkane compound. That means Baeyer ने क्या प्रपोज किए थे? Baeyer ने ये प्रपोज किए थे जो ऑप्टिमम जो ओवरलैपिंग होंगे तो उसी कंडीशन में आप क्या दिखोगे, उसी कंडीशन में आप एक बॉन्ड एंगल दिखोगे, और जो बॉन्ड एंगल होंगे 109.5 डिग्री, और इसी बॉन्ड एंगल को Baeyer ने as an ideal bond angle के हिसाब से कंसिडर किए थे। So, effective and optimum overlapping of atomic orbital produce the maximum bond strength and it also responsible for increasing the stability of the molecule. So, if the bond angle derived from the ideal, then the ring produce the strain, and higher the strain will be the higher the instability, and higher the strain produce the increase the reactivity, and increase the reactivity also be responsible for increasing the heat of combustion.
दैट मीन्स इसे हम लोग सिंपल लैंग्वेज में समझने की कोशिश करते हैं और इसे समझने की कोशिश के साथ इसे हम लोग जानने की भी कोशिश करते हैं। तो इस जगह पे ऐसा यह बोला जा रहा है, जब कोई मॉलिक्यूल को आप देख रहे हो तो उस जगह पे वो मॉलिक्यूल आपका जब cycloalkane होंगे तो उस जगह पे उस cycloalkane के रिएक्टिविटी किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, उसका रिएक्टिविटी एंड स्टेबिलिटी हम लोग देख पा रहे हैं जो वो डिपेंड कर रहा है उसका angle strain के ऊपर, क्योंकि जितने angle strain होंगे उतना ज़्यादा क्या देखेंगे, मॉलिक्यूल का रिएक्टिविटी ज़्यादा होंगे। क्यों ज़्यादा होंगे? क्योंकि उस जगह पे हम लोग ये देख पाएंगे जितनी ज़्यादा angle strain होंगे उतनी ज़्यादा अनस्टेबिलिटी होंगे, और जितनी ज़्यादा अनस्टेबिलिटी होंगे उतनी ज़्यादा रिएक्टिविटी दिखेंगे, और जितनी ज़्यादा रिएक्टिविटी देखेंगे उतनी ज़्यादा हम लोग यहाँ पर हीट ऑफ कंब्यूशन देख पाएंगे। तो ये जो अनस्टेबिलिटी की बात मैंने यहाँ पर बोला, ये जो अनस्टेबिलिटी की बात है, ये अनस्टेबिलिटी किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, ये अनस्टेबिलिटी बॉन्ड स्ट्रेंथ के ऊपर डिपेंड कर रहा है। और बॉन्ड स्ट्रेंथ किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, बॉन्ड स्ट्रेंथ डिपेंड कर रहा है एटॉमिक ऑर्बिटल की ऑप्टिमम ओवरलैपिंग के ऊपर। इसका मतलब ये हो रहा है कोई भी मॉलिक्यूल को हम लोग लेते हैं, उस मॉलिक्यूल के अंदर जो एटॉमिक ऑर्बिटल है वो एटॉमिक ऑर्बिटल जितनी ज्यादा ऑप्टिममली ओवरलैप करेंगे उतनी ज्यादा उसके अंदर हम लोग क्या देख पाएंगे, उसका स्ट्रेंथ देख पाएंगे। जितनी ज्यादा बॉन्ड स्ट्रेंथ होंगे उस मॉलिक्यूल के अंदर क्या देखेंगे, उसका स्टेबिलिटी ज्यादा होंगे, और जितनी ज्यादा स्टेबिलिटी होंगे उसका बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होंगे, उसका बॉन्ड स्ट्रेंथ कम हो जाएंगे, और जितनी ज्यादा हम लोग बॉन्ड स्ट्रेंथ देखेंगे उसके मॉलिक्यूल के अंदर स्टेबिलिटी ज्यादा होंगे। दैट मीन्स इसका मतलब ये हो रहा है, इसका हम लोग ऐसे समझ सकते हैं जो मॉलिक्यूल के angle strain ज़्यादा हुआ तो उस कंडीशन में हम लोग क्या देखेंगे, मॉलिक्यूल का अनस्टेबिलिटी ज़्यादा होंगे और इंस्टेबिलिटी ज़्यादा होंगे। जितनी ज़्यादा इंस्टेबिलिटी होंगे उस जगह पे मॉलिक्यूल के अंदर हम लोग क्या देखेंगे, उसका हम लोग उसका रिएक्टिविटी ज़्यादा देखेंगे, और रिएक्टिविटी ज़्यादा हुआ तो उस कंडीशन में हम लोग उसका हीट कंब्यूशन ज़्यादा देख पाएंगे। So according to that and according to this concept the Baeyer propose any division of bond angle from the ideal bond angle value 109.5 degree will produce a strain in a molecule and higher the deviation lesser the instability. तो यहाँ पर हम लोगों ने देख लिया और जान भी लिए जो baeyer strain theory क्या है, और उसके साथ ही साथ हम लोग ये भी जान लिए जो baeyer strain theory से हम लोग किस तरीके से मॉलिक्यूल का स्टेबिलिटी एंड उसका रिएक्टिविटी को डिटरमाइन कर सकते हैं। सो अभी क्वेश्चन ये जनरेट हो रहा है, जब हम लोग cyclopropane के साथ cyclobutane एंड cyclopentane की कंपैरिजन करेंगे तो उस जगह पे cyclopropane के अंदर हम लोग रिएक्टिविटी और उस जगह पे उसका रिएक्टिविटी हम लोग ज़्यादा देखते हैं जब हम लोग cyclobutane एंड cyclopentane के साथ उसे कंपैरिजन करते हैं। तो क्वेश्चन यही जनरेट हो रहा है जो cyclopropane के अंदर रिंग ओपनिंग रिएक्शंस बहुत ज़्यादा देखा जाते हैं, तो क्वेश्चन है ऐसा क्यों? क्योंकि जब इस क्वेश्चन को हमें आंसर ढूंढना है तो इस आंसर को भी हम लोग angle strain theory से एक्सप्लेनेशन कर सकते हैं। तो कैसे करना है वो अभी हम लोग जान लेते हैं। So in case of cyclopropane उसका जो बॉन्ड एंगल है वो बॉन्ड एंगल होते हैं 60 डिग्री, क्योंकि cyclopropane ट्रायंगुलर मॉलिक्यूल है। और जब हम लोग यहाँ पर cyclobutane की बात करेंगे इसका बॉन्ड एंगल होते हैं 90 डिग्री। और baeyer strain theory में हम लोगों ने क्या देखा, BAEYER strain theory में हम लोगों ने यह ऑब्जर्व की जो angle strain के ऊपर उसका रिएक्टिविटी डिपेंड करते हैं, मतलब जो मॉलिक्यूल के अंदर angle strain ज़्यादा होंगे वो मॉलिक्यूल इंस्टेबल होंगे, that means molecule के अंदर हम लोग स्टेबिलिटी कम देखेंगे, इंस्टेबिलिटी देखेंगे, और जितनी ज़्यादा इंस्टेबिलिटी देखेंगे मॉलिक्यूल उतना ज़्यादा रिएक्टिविटी देखेंगे। तो इसका मतलब ये हो रहा है, हम लोग अभी देख लेते हैं जो angle strain किसके ज़्यादा है। तो इसे जानने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें ये स्टैंडर्ड जो बॉन्ड एंगल जो बेयर ने रखा था उस एंगल को लेना है, और वो एंगल क्या है, वो एंगल है 109.5 डिग्री। That means जब हम लोग cyclopropane की बात कर रहे हैं तो इस जगह पे हम लोग देख सकते हैं जो एंगल कितना निकल रहा है 109.5 degree minus sixty is equal to 49.5। और जब हम लोग cyclobutane की बात करते हैं तो इस जगह पे हम लोग देख सकते हैं 109.5 degree minus 90 is equal to 19.5। That means जब हम लोग यहाँ पर cyclopropane के साथ cyclobutane के कंपैरिजन कर रहे हैं तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं angle strain हमारा cyclopropane के अंदर ज़्यादा हो रहे हैं। और हम लोगों ने अभी ऑब्जर्व की जो BAEYER strain theory में जो मॉलिक्यूल के अंदर हम लोग angle strain ज़्यादा देखेंगे वो मॉलिक्यूल क्या दिखाएंगे, मॉलिक्यूल के अंदर हम लोग स्टेबिलिटी कम देखेंगे, मॉलिक्यूल उतनी ज़्यादा स्टेबल नहीं होंगे, मॉलिक्यूल ज़्यादा से ज़्यादा इंस्टेबिलिटी दिखाएंगे, और जो मॉलिक्यूल इंस्टेबिलिटी ज़्यादा दिखाएंगे वो मॉलिक्यूल के अंदर रिएक्टिविटी ज़्यादा दिखेंगे। तो यहाँ पर हम लोग angle strain cyclopropane के अंदर ज़्यादा देख रहे हैं जब हम लोग इस cyclopropane को cyclobutane के साथ कंपैरिजन कर रहे हैं, and due to that reason only हम लोग यहाँ पर ये बोल सकते हैं जो cyclopropane के अंदर angle strain ज़्यादा है इसीलिए cyclopropane के अंदर हम लोग रिंग ओपनिंग रिएक्शंस ज़्यादा देख पाएंगे जब हम लोग cyclopropane को कंपैरिजन करेंगे cyclobutane के साथ। अभी हम लोग सेकंड क्वेश्चन को देख लेते हैं। जैसे हम लोग जानते हैं जो भी मॉलिक्यूल हम लोग ले रहे हैं cycloalkane के अंदर, सो cycloalkane एल्केन के अंदर मॉलिक्यूल बिगर भी हो सकता है, स्मॉलर भी हो सकते हैं। तो जो बिगर मॉलिक्यूल होते हैं उस बिगर मॉलिक्यूल को synthesize करना टफ होते हैं। तो क्वेश्चन आ रहा है ऐसा क्यों होते हैं, तो इसे हम लोग समझ लेते हैं by the help of some example. जैसे यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं जो साइक्लोहेक्सेन है और यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं साइक्लोडेकेन है, और ये दोनों के दोनों मॉलिक्यूल क्या है, ये दोनों के दोनों मॉलिक्यूल cycloalkane है क्योंकि दोनों के दोनों साइक्लिक है और दोनों के दोनों एल्केन है क्योंकि दोनों के अंदर हम लोग हाइड्रोकार्बन देख रहे हैं, और उसके साथ ही साथ देख पा रहे हैं एक कार्बन दूसरे कार्बन के साथ सिंगल कोवालेंट बॉन्ड में जुड़ा हुआ है। तो अभी क्वेश्चन ये जनरेट हो रहा है, जब हम लोग साइक्लोडेकेन के साथ साइक्लोहेक्सेन के कंपैरिजन करेंगे तो साइक्लोडेकेन से synthesize करना, साइक्लोडेकेन से नया प्रोडक्ट जनरेट करना हमारे लिए टफ होंगे जब हम लोग इसे साइक्लोहेक्सेन के साथ कंपैरिजन करेंगे, क्योंकि यहाँ पर साइक्लोडेकेन बिगर ring system है कंपैरेटिवली साइक्लोहेक्सेन से। सो क्वेश्चन वही है जो साइक्लोडेकेन ऐसा क्यों करते हैं, साइक्लोडेकेन के लिए ये टफ क्यों होते हैं, तो वही हमें अभी जानना है। तो जैसे इसे जब हम लोग जानने की कोशिश करेंगे तो इसे हम लोग एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। जैसे यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं जो एक स्मॉलर रिंग है और यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर नंबर ऑफ रिंग यहाँ पर है, और यहाँ पर जब नंबर ऑफ रिंग को हम लोग जोड़ेंगे तो उस जगह पर बिगर रिंग जनरेट हो सकता है। तो जब हम लोग यहाँ पर स्मॉलर रिंग लेंगे तो उस जगह पे दो स्मॉलर रिंग के जो दो एंड है, ये दोनों एंड को एक और एक के साथ जोड़ना इजी हो जाते हैं, और जब वो इजी हो जाएंगे तो उसमें से प्रोडक्ट जनरेट करना भी इजी हो जाएंगे। लेकिन जब वही केस को और वही कंपैरिजन को हम लोग बिगर रिंग के साथ कंपैरिजन करते हैं तो बिगर रिंग की जो बिगर मॉलिक्यूल के जो एंड है वो एक एंड दूसरे एंड के साथ ना जुड़ के ऐसा हो सकता है और दूसरी किसी के साथ जुड़ जाए और जुड़ने के बाद वो नया दूसरा कोई प्रोडक्ट को जनरेट करे। That means यहाँ पर हम लोग ऐसा सोच सकते हैं और इसे हम लोग मान सकते हैं, जब हम लोग कोई स्मॉलर मॉलिक्यूल ले रहे हैं तो स्मॉलर मॉलिक्यूल के अंदर जो लास्ट दो एंड है वो एक एंड दूसरे एंड के साथ इजीली जुड़ जाएंगे और जुड़ने के बाद उसमें से चांसेस ये होते हैं जो नया प्रोडक्ट को इजीली जनरेट करना। लेकिन जब हम लोग कोई बिगर मॉलिक्यूल लेंगे तो उस जगह पे बिगर मॉलिक्यूल के जो दो एंड है वो एंड एक और एक के साथ जुड़ने के चांसेस कम होते हैं, वो एक एंड दूसरे एंड के दूसरी कोई एंड मॉलिक्यूल के एंड के साथ जुड़ने के चांसेस ज़्यादा होते हैं और ज़्यादा होने के लिए दूसरा कोई प्रोडक्ट को भी वो जनरेट कर सकते हैं। और इसीलिए हम लोग ऐसा मान लेते हैं और ऐसा हम लोग कंक्लूजन कर सकते हैं जो बिगर मॉलिक्यूल को synthesize करना टफ होते हैं जब हम लोग उसे कोई स्मॉलर मॉलिक्यूल के साथ कंपैरिजन करते हैं। जैसे अभी क्वेश्चन ये जनरेट हो रहा है जो हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया, जो baeyer strain theory, तो baeyer strain theory का कुछ लिमिटेशंस भी है और इसका यूजफुल भी है और उसके साथ ही साथ उसका नंबर ऑफ कुछ लिमिटेशंस भी है। तो इसके ही रिगार्डिंग क्वेश्चन University लेवल में और board लेवल में पूछा जाते हैं और क्वेश्चन को कैसा पूछा जाता है, discuss the successfulness and unsuccessfulness of baeyer strain theory, और इसको ऐसा भी पूछा जाता है जो आप baeyer strain theory के लिमिटेशंस के बारे में एक्सप्लेनेशंस करो। तो सबसे पहले हम लोग baeyer strain theory के सक्सेसफुलनेस क्या है, तो मैंने अभी बोला जो baeyer strain theory से हम लोग क्या निकाल सकते हैं, baeyer strain theory से हम लोग ये फाइंड आउट कर सकते हैं जो भी हम लोग cycloalkane ले रहे हैं वो cycloalkane के रिएक्टिविटी क्या होंगे, कौन से cycloalkane ज़्यादा रिएक्टिव होंगे, कौन से cycloalkane कम रिएक्टिव होंगे, कौन से cycloalkane के अंदर स्टेबिलिटी ज़्यादा होंगे और कौन से cycloalkane stability कम दिखाएंगे। और उसके साथ ही साथ हम लोग baeyer strain theory से ये भी निकाल सकते हैं और ये भी कंक्लूजन कर सकते हैं जो बिगर मॉलिक्यूल क्यों ज़्यादा रिएक्शंस नहीं कर सकते और बिगर मॉलिक्यूल से रिएक्शंस करना क्यों हमारे लिए टफ होते हैं जब हम लोग उसे सिंगल कोई सिंगल रिंग को साथ हम लोग उसे कंपैरिजन करते हैं। और क्वेश्चन अभी ये जनरेट हो रहा है तो इसका लिमिटेशंस क्या है, इसका डिसएडवांटेज क्या है। So Baeyer was not able to explain the effect of angle strain in large ring system. According to Baeyer, cyclopentane should be much stable than cyclohexane, but practically it is a reverse. So larger ring system are not possible according to the Baeyer as they having the negative strain, but they exist and much stable. So large ring system are not planar, but they are eliminated in a angle strain. तो यहाँ पर हम लोगों ने देख लिया जो angle strain theory का एडवांटेज क्या है और उसके साथ ही साथ हम लोगों ने ये भी देख लिया जो baeyer strain theory की डिसएडवांटेज और उसका लिमिटेशंस क्या है। तो जब आपको ऐसा क्वेश्चन University लेवल में पूछा जाएंगे तो आप उसको आंसर जैसे मैंने आपको एक्सप्लेनेशंस किया उसी तरीके से आपको इसके आंसर को लिख लेना है। तो अभी हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसा है जो discuss the baeyer strain theory using the combustion data.
तो यहाँ पर हम लोग यहाँ पर कॉम्बिनेशंस डाटा के हिसाब से हमें क्या पूछा जा रहा है, हमें यहाँ पर angle strain theory को एक्सप्लेनेशंस करना है। और इस क्वेश्चन को ऐसा भी पूछा जा सकता है, heat of combustion and relative stability of cycloalkane, explain about it. The amount of the heat evolved when the one molecule of compound is burned in carbon dioxide and water is referred as an heat of combustion. क्योंकि हम लोग जानते हैं जब भी कोई कंपाउंड, दैट मीन्स हम लोग कोई हाइड्रोकार्बन को बर्न करते हैं, कंब्यूशंस करते हैं, तो उसमें से क्या होते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं और उसमें से वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकालते हैं। So, heat of combustion is an important property to know the stability and other valuable informations. The informations from the heat of combustion is important to understand the Baeyer strain theory. क्योंकि मैंने अभी बोला जो, जो भी मॉलिक्यूल हम लोग लेंगे उस मॉलिक्यूल को baeyer strain theory में हम लोगों ने क्या देखा, उस जगह पे हम लोगों ने ये देखा जो भी मॉलिक्यूल को हम लोग ले रहे हैं वो cycloalkane के अंदर, जो मॉलिक्यूल के अंदर हमारा स्ट्रेन, angle strain ज़्यादा होते हैं उसके अंदर हम लोग इंस्टेबिलिटी ज़्यादा देखते हैं, इंस्टेबिलिटी ज़्यादा देखते हैं तो उस जगह पे इसका रिएक्टिविटी ज़्यादा होते हैं और रिएक्टिविटी ज़्यादा हुआ तो उस जगह पे उसका हीट ऑफ कंब्यूशन ज़्यादा होते हैं। यह हम लोगों ने अभी ऑब्जर्व किए थे। तो हमें यही पॉइंट को याद रखना है क्योंकि हम लोग इस जगह पे ऑब्जर्व कर पा रहे हैं और हमें इस पॉइंट को याद रखना है जो ये जो हीट कंब्यूशन से ये कंसेप्ट baeyer strain theory के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं जो cycloalkane के अंदर, एल्केन के अंदर नंबर ऑफ ring system हो सकता है, दो ring system यहाँ पर 3 4 5 6 7 8 ऐसा हो सकता है। तो यहाँ पर हम लोग चार्ट में देख पा रहे हैं जो ring system 3 हुआ तो उसके हीट कंब्यूशन कितना होंगे, 4 हुआ तो कितने होंगे, 5 होंगे तो कितना होंगे, 6 होगा तो कितना होंगे, और उसी तरीके से देख पा रहे हैं ring system 13 हुए तो उस जगह पे उसका हीट कंब्यूशन यहाँ पर 157.8 हो रहा है। दैट मीन्स यहाँ पर हम लोग इस डाटा में ऑब्जर्व कर पा रहे हैं जितनी ज़्यादा हम लोग रिंग बना रहे हैं तो उस जगह पे हम लोग क्या देख पा रहे हैं, उस जगह पे हम लोग उसका हीट ऑफ कंब्यूशन हम लोग कम देख पा रहे हैं। तो इसे हम लोग, या हम लोग और भी कुछ एग्जाम्पल से इसे हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। जैसे यहाँ पर हम लोग कुछ स्टेप को देख पा रहे हैं, step number 1, step number 2, step number 3, step number 4, इस तरीके से हम लोग देख पा रहे हैं। सो, इसे हम लोग जब ऑब्जर्व कर पा रहे हैं तो यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं जब आपको स्टेप से जंप करना है। So if one jump from the first train stair then energy will be lower, but if we jump from the higher then energy will be the higher and this can be causes the instability. That means इस जगह पे इस चीज को आप समझो, इस जगह पे मान लो आपको स्टेप नंबर 1 2 पे आप खड़े हो, स्टेप नंबर 2 से आप नीचे जंप करना चाहते हो, और उसी तरीके से स्टेप नंबर आप मान लो 7 पे खड़े हो, यहाँ से आप नीचे जंप करना चाहते हो, दोनों जगह से आप जंप कर सकते हो। लेकिन आप सोचो जब नंबर 2 से आप जंप करोगे नीचे तो उस जगह पे आपका स्टेबिलिटी क्या होगा, ज़्यादा होगा। स्टेप नंबर 1 से आप करोगे तो उस जगह पे स्टेबिलिटी आपका और ज़्यादा होगा। लेकिन जब आप यहाँ पर स्टेप नंबर 7 से जंप करोगे तो आप यहाँ पर क्या देखोगे, आप यहाँ पर यह ऑब्जर्व कर पाओगे जो आपका स्टेबिलिटी क्या होंगे, आपका स्टेबिलिटी कम हो जाएंगे। और हम लोगों ने अभी ऑब्जर्व किया जब स्टेबिलिटी कम होने का मतलब क्या होते हैं, स्टेबिलिटी कम होने का मतलब ये होते हैं जो मॉलिक्यूल के अंदर हम लोग क्या देखेंगे, मॉलिक्यूल के अंदर हम लोग रिएक्टिविटी ज़्यादा दिखेंगे। इसका मतलब जब हम लोग यहाँ पर ये कंक्लूजन ले सकते हैं और हम लोग ऐसा बोल सकते हैं जितनी ज़्यादा अनस्टेबिलिटी होंगे उतनी ज़्यादा हम लोग क्या देखेंगे, रिएक्टिविटी देखेंगे। जितनी कम अनस्टेबिलिटी देखेंगे उतनी ज़्यादा हम लोग क्या देखेंगे, जितनी कम अनस्टेबिलिटी देखेंगे, जितनी ज़्यादा हम लोग अनस्टेबिलिटी देखेंगे, जित, सॉरी, जितनी ज़्यादा स्टेबिलिटी हम लोग देखेंगे उतनी ज़्यादा रिएक्टिविटी नहीं देखेंगे। लेकिन जितना कम अनस्टेबिलिटी देखेंगे, मॉलिक्यूल जितना कम अनस्टेबल है उतनी ज़्यादा हम लोग मॉलिक्यूल के अंदर रिएक्टिविटी देख पाएंगे। तो आज के लेक्चर में इतना ही था। और आज के लेक्चर में हम लोगों ने क्या-क्या डिस्कस की, baeyer strain theory के बारे में डिस्कस की, और उसके साथ ही साथ मैंने आज आपको baeyer strain theory रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चन को भी समझाया, और उसके साथ ही साथ मैंने आपको आज ये भी समझा दिया जब ऐसा क्वेश्चन आपको बोर्ड एंड University लेवल में पूछा जाएंगे तब उसका आंसर क्या लिखोगे। तो thank you each and every students, each and every viewer for your support, for your comment and for your love. So thank you, thank you again.